नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से ZX news में। जी हां दोस्तों, छोटी से लेकर हर बड़ी खबर लेकर हम एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हुए हैं। आज हमने चुना है पाकिस्तान की खबरों को, उत्तर कोरिया की खबरों को और इसी के साथ ही अमेरिका से जुड़ी हुई बड़ी खबरों को। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में हमने बहुत ही डिटेल से भारत की हर बड़ी खबर के बारे में जाना है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जी हां दोस्तों, जान लेते हैं आज के भारत की सबसे बड़ी खबर के साथ। जी हां दोस्तों, कोरोना से जुड़ी हुई बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। एक लाख अठारह हजार चार सौ बावन केसों को आंकड़ा पार कर चुका है और लगातार मजदूरों का पलायन लगातार जारी है। जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि कैसे मजदूर आखिरकार अपने घरों को लौटने के लिए मजबूर हैं। हालांकि दोस्तों इसी के साथ भारत में केसों की संख्या छह हज़ार को रिकॉर्ड को पार कर चुकी है और छह हज़ार एक सौ चौपन केस रजिस्टर किए गए हैं, तो इकतालीस हज़ार छह सौ बयालीस केस महाराष्ट्र में पहुंच चुके हैं। हालांकि दोस्तों इसी लॉकडाउन में अब किचन भी खुल चुके हैं और बड़े बड़े रेस्टोरेंट भी खुल चुके हैं। ये तस्वीर आ रही है भोपाल की, मध्य प्रदेश की, जहां पर ये एक शेफ चाउमीन बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि अभी रेस्टोरेंट को लेकर खुले रहने की इजाज़त तो नहीं दी गई है, वहां पर रेस्टोरेंट में बैठकर आप खाना नहीं खा सकते, लेकिन पैक करवाकर आपको डिलीवरी जरूर दी जाएगी। उसी के साथ महाराष्ट्र की ये तस्वीर है जहां पर सी I S F के लोग पुलिस की व्यवस्था को, कानून की व्यवस्था को सुधारने के लिए अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो वहीं ये मजदूरों की तस्वीर है जहां पर चलती गर्मी में अब मजदूर अपना फोन चलाने के लिए इस परने का सहारा लेकर फोन चला रहे हैं ताकि उन्हें गर्मी से राहत मिले। हालांकि मजदूरों की हालात बहुत दयनीय है और इस गर्मी के हालात में वे अपने घर लौटने के लिए मजबूर हैं। वहीं ये देखिए, ये तस्वीर भी मजदूरों की ही आज सामने आई है। चलते हैं एक और बड़ी खबर के ऊपर जो आज निकल कर आ रही है modi और कोलकाता से। जी हां दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi तिरासी दिन बाद दिल्ली को छोड़कर आज पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के दौरे पर हैं। जी हां दोस्तों, बंगाल उड़ीसा में तूफान प्रभावित इलाकों का दौरा करने वाले हैं, जहां पर पहुंच भी चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र modi. पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ जी और ममता बनर्जी दिखाई दे रही हैं और कोरोना महामारी के चलते उन्होंने नमस्कार से ही काम चलाया है। हालांकि दोस्तों जो कोलकाता में तस्वीरें सामने आ रही हैं, लगभग एक लाख करोड़ का नुकसान कोलकाता को हो चुका है और लगभग बारह सौ से ज़्यादा टावर, मोबाइल टावर टूट चुके हैं और अस्सी लोगों की मौत पश्चिम बंगाल में हो चुकी है। हालांकि पश्चिम बंगाल के लोगों का कहना था कि हमने ऐसा तूफान अपनी ज़िंदगी में कभी भी नहीं देखा है। हालांकि बारह सौ से ज़्यादा मोबाइल टावर ठप खराब होने के कारण कई इलाकों में नेटवर्क की जो प्रॉब्लम है वो भी सामने आ रही है। हालांकि दोस्तों अगर आप भी पश्चिम बंगाल से हैं तो आप भी हमें ज़रूर बताइएगा कि आपका आंखों देखा इस तूफान का क्या हाल था। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर रेलवे से जुड़ी है। जी हां दोस्तों, एक जून से भारत की रेलवे दो सौ ट्रेनें चलाने वाली हैं, जिसको लेकर रेलवे ने ऑनलाइन और रिजर्वेशन काउंटर खोल दिए हैं। यात्री एजेंट के जरिए भी टिकट बुक करा सकते हैं। जी हां दोस्तों, भारत की रेलवे बारह हज़ार ट्रेनें एक दिन में पूरे भारत में चलाती है और जहां बाईस मार्च को जनता कर्फ्यू लगने के बाद से ट्रेनें बिल्कुल पूरी तरह से बंद की जा चुकी हैं, वहीं एक जून से दोबारा दो सौ ट्रेनों को शुरू करने का प्लान है।
तो महज ढाई घंटे में ही चार लाख टिकटें रेलवे की पहले ही बुक हो गई थी। वहीं दोस्तों अब रेलवे ने ऑनलाइन और रिजर्वेशन काउंटर खोल दिए हैं। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर गुड़गांव से जुड़ी हुई है, हरियाणा के गुड़गांव से। जी हां दोस्तों, प्रदेश के हरियाणा प्रदेश के बाईस जिलों में रोडवेज बसों का संचालन शुरू कर दिया गया है। हालांकि अभी भी टिकटें ऑनलाइन ही मिल रही हैं। हालांकि हरियाणा में कोरोना मरीजों की संख्या एक हज़ार बयालीस तक पहुंच गई है और छह सौ इक्यासी मरीज ठीक भी हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों हरियाणा में मरीजों की संख्या बढ़ रही है और अब जब डिपो में से अब बसें एक एक जिले से दूसरे जिले में जाएंगी तो जाहिर सी बात है कि कोरोना का संक्रमण बढ़ सकता है। लेकिन एक हज़ार बयालीस मामलों के साथ हरियाणा अभी सुरक्षित स्थिति में है। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर पाकिस्तान से जुड़ी हुई है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान की इमरान की सरकार लगातार पी ओ के पर भारत को घेरने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसी कोशिश में पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी है। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत ने अभी पी ओ के का अभी वेदर दिखाना शुरू किया है और इसी के जवाब में पाकिस्तान भी वेदर दिखाने लगा है। और पाकिस्तान के रेडियो ने लद्दाख के तापमान को लेकर ट्वीट किया था। इसमें उसने अधिकतम तापमान माइनस चार डिग्री बताया तो न्यूनतम तापमान माइनस एक डिग्री लिखा। हालांकि पाकिस्तान वालों को इतनी भी ये असमंजस समझ नहीं है कि जो अधिकतम तापमान होता है वो माइनस एक डिग्री होता है और जो न्यूनतम तापमान होता है वो माइनस चार डिग्री होता है। और इसी गलती के दिन पहले ही दिन उन्होंने इतनी बड़ी गलती की तो वहीं दूसरे ही दिन वहीं इसी के साथ ही उन्होंने पाकिस्तान ने एक और बड़ी गलती की कि पी ओ के को भारत का ही हिस्सा बता दिया। अब बताइए, पी ओ के को भारत का हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान दिखा रही है और ये इसका प्रूफ भी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये इनकी एक साइट है covid dot government dot P K और इसी के साथ ट्विटर पर भी पाकिस्तान की बहुत बेइज्जती हुई है और पाकिस्तान के लिए ट्विटर पर शब्द लिखे गए हैं, देर आए दुरुस्त आए। आखिरकार पाकिस्तान ने आजमान ही लिया है कि पी ओ के भारत का ही हिस्सा है। लेकिन दोस्तों पाकिस्तान भी जानता है कि आज नहीं तो कल पी ओ के भारत का हिस्सा हो ही जाएगा और इसी को लेकर वो अब गलतियों के जरिए भारत को ये संकेत दे रहा है कि आप पी ओ के पर जल्द से जल्द कब्जा कर लीजिए। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर मुकेश अंबानी से जुड़ी हुई है। जी हां दोस्तों, भारत के सबसे अमीर इंसान मुकेश अंबानी जियो प्लेटफॉर्म की हिस्सेदारी दो दशमलव बीस बत्तीस फीसदी अमेरिका की कंपनी फर्म के के आर को बेचने जा रहे हैं और इसके जरिए के के आर ग्यारह हजार तीन सौ सतासठ करोड़ का निवेश जियो में करने वाली है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए बता दें कि भारत की सबसे बड़ी मोबाइल टेलीकॉम कंपनी जियो अब Facebook, Silver Lake, Vista Equity, General Atlantic, K K R को अपनी हिस्सेदारी बेच बेची जा चुकी है। हालांकि फेसबुक को दस फीसदी के करीब, एक फीसदी सिल्वर लेक के करीब और अब तक करीब सत्रह फीसदी की हिस्सेदारी जियो ने बेच दी है। परंतु दोस्तों आप कहेंगे कि आखिरकार हिस्सेदारी जियो क्यों बेच रही है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जियो को इन दिनों पैसों की बहुत तंगी चल रही है और इसी कारण से मार्च तिमाही के अंत में रिलायंस पर तीन लाख छत्तीस हजार दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए का कर्ज था, जिसके चलते इस कर्ज को चुकाने के लिए उसने अपनी हिस्सेदारी बेचना शुरू किया है। हालांकि दोस्तों इस साल के लगभग नवंबर या फिर नवंबर महीने में ही रिलायंस की कंपनी अपने कर्ज को मुक्त मुक्त करने के लिए अब ये कदम उठा रही है और अपनी हिस्सेदारी बेच रही है। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर राजस्थान और यूपी से जुड़ी हुई है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस और बीजेपी एक बार फिर से टक्कर में आ चुकी हैं। राजस्थान ने यूपी सरकार को भेजा छत्तीस लाख रुपए का बिल। जी हां दोस्तों, कांग्रेस सरकार इतनी गिर चुकी है कि अब बीजेपी शासित राज्यों में अपने बच्चों को निकालने के लिए उन शासित राज्यों से बिल मांग रही है। जी हां दोस्तों, राजस्थान की तरफ से इतनी घटिया शर्मनाक हरकत की गई है जिसके बाद कांग्रेस के ऊपर सवाल खड़े हो रहे हैं। दरअसल दोस्तों, राजस्थान रोडवेज ने कोटा में फंसे यूपी के छात्रों को सत्तर बसों से उत्तर प्रदेश से लाया गया था, वहीं पर उसी का बिल उन्होंने भेजा था। हालांकि दोस्तों, उसी के बिल के लेकर उन्नीस लाख रुपए उत्तर प्रदेश से पहले ही वसूल लिए गए थे, लेकिन अब उत्तर प्रदेश के छात्रों के लिए सत्तर बसें जो उन्होंने उपलब्ध करवाई थी उसके लिए छत्तीस लाख रुपए का बिल यूपी सरकार को भेजा गया है। हालांकि इसी के ऊपर भाजपा के अध्यक्ष संबित पात्रा ने भी अपना ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि यूपी के कुछ बसों को डीजल की आवश्यकता पड़ गई, दया छोड़िए, आधी रात को दफ्तर खुलवाकर प्रियंका वाड्रा की राजस्थान सरकार ने यूपी सरकार से पहले उन्नीस लाख रुपए लिए और इसके बाद बसों को रवाना होने दिया। दरअसल कांग्रेस पार्टी अपने आ, अपनी प्रचार के लिए लगातार ये दावा कर रही थी कि हम यूपी से जो भी मजदूर फंसे हुए हैं उनको निकालने के लिए अपनी बसें उपलब्ध करवा रही हैं और इन्हीं बसों के जरिए अब वो बड़ा बड़ा बिल भी यूपी में भेज रही है। हालांकि दोस्तों, भाजपा नेताओं ने आज जमकर कांग्रेस की पिटाई की है और उसके ऊपर कांग्रेस को घेरा है। आपका इस बारे में क्या कहना है, खुलकर अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखें। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर अमेरिका से जुड़ी है। जी हां दोस्तों, अमेरिका ने आज भारत को चेतावनी दी है कि रूस से मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीदने पर भारत के खिलाफ प्रतिबंध लगाने की संभावना अभी बनी हुई है। जी हां दोस्तों, अमेरिका ने आज सीधी सीधी चेतावनी दे दी है कि अगर आप रशिया से मिलिट्री हथियार खरीदना बंद नहीं करेंगे तो इसके जरिए आप पर सैंक्शंस लगने का खतरा भी बढ़ सकता है। हालांकि दो हज़ार अठारह में भारत ने एस चार सौ की डील के रखी थी, उसी के चलते अमेरिका चाहता है कि रशिया की मिलिट्री हथियार बेचकर जो रुपए उन्हें रशिया को देते हैं उन रुपयों से रशिया उनके अड़ोसी पड़ोसी देशों में हालात को बिगाड़ने के लिए काम करता है और इसलिए हमने रशिया पर प्रतिबंध लगाए हुए हैं और इसी कारण से एस चार सौ डील के ऊपर जो बवाल खड़ा हुआ है वो बवाल अभी थमा नहीं है और अमेरिका ने अब फिर से चेतावनी दे दी है कि भले ही आप चीन में हमारा साथ दीजिए लेकिन हम रशिया के मामले में आपके खिलाफ अब भी खड़े रहेंगे। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर हांगकांग से जुड़ी है। जी हां दोस्तों, चीन विरोध का अधिकार छीनने संबंधी कानून लाने वाला है। जी हां दोस्तों, हांगकांग में और चाइना में एक बार फिर से ठन गई है। हालांकि ताइवान चाइना के हाथों से निकलता जा रहा है और इसी के चलते हांगकांग में भी हौसले अब बुलंद हो रहे हैं चाइना के खिलाफ। इसी के चलते हांगकांग में चीन सुरक्षा संबंधी नए कानून को लाने की तैयारी कर रहा है, जिसके तहत राजद्रोह और विरोध करने का अधिकार छीन लिया जाएगा। जी हां दोस्तों, अब हांगकांग में ऐसा कानून बनाया जाएगा ताकि वहां के लोग जिस तरह से एक बड़ी भीड़ के रूप में सामने आ जाते हैं और चाइना के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं, उसके विरोध में अब ये लोग आवाज़ नहीं उठा सकेंगे। इसके जरिए अब बिल लाने की तैयारी चीन सरकार कर रही है। लेकिन दोस्तों, ये बिल आखिरकार कब लाया जाएगा ये अभी चर्चा का विषय है। लेकिन अमेरिका ने अभी बयान दे दिया है कि हम चाइना का विरोध इस बिल पर करेंगे। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर नॉर्थ कोरिया से जुड़ी है। जी हां दोस्तों, कोरोना से बचने का उपाय, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए खास सब्जियां बना रहा है उत्तर कोरिया। जी हां दोस्तों, उत्तर कोरिया का कहना है कि हम आयरन रिच जितने भी सब्जियां हैं उनको बढ़ाने में अब सहयोग करेंगे और इस सब्जियों के मुकाबले लोहे की मात्रा बीस से तीस गुना ज्यादा होने के लिए एक प्रकार की पालक और एक ज्ञानूरा बाइकलर नाम की एक सब्जी वो बना रहे हैं। हालांकि यह एनीमिया की कमी वाले लोगों के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होगी और इसी के जरिए जो एक आ, अपना जो एनीमिया की कमी को देखते हुए इसी के साथ ही जो लोहे का तत्व पाया जाता है उसकी मात्रा को बढ़ाकर कोरोना से लड़ने के लिए अब कोरोना से बचाव की इम्यूनिटी बढ़ाने की खास सब्जियां उत्तर कोरिया बनाने लग रहा है। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर पाकिस्तान से जुड़ी है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान में लॉकडाउन के दौरान अब लॉकडाउन खुलने के बाद पाकिस्तान में मौलानाओं के दबाव में पाकिस्तान की सरकार कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच धार्मिक स्थलों को खोलने जा रही है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान में अभी फिलहाल केसों की संख्या भी बढ़ी है और पिछले चौबीस घंटों में रिकॉर्ड तोड़ दो हजार एक सौ तिरानवे केस सामने आए हैं। तो इसी के साथ पचास हजार के करीब मामलों की संख्या पहुंच गई, अड़तालीस हजार तक केस पहुंच चुके हैं। तो इसी दौरान बत्तीस लोगों की मौत हुई है। हालांकि कोरोना का केसेस भारत के अकॉर्डिंग पाकिस्तान में बहुत कम है, लेकिन फिर भी वहां पर टेस्ट बहुत कम हुए हैं, जिस कारण से पाकिस्तान में ये केसों की संख्या कम निकल रही है। चलते हैं अगली बड़ी खबर पर। यह खबर अमेरिका और ताइवान से जुड़ी हुई है। जी हां दोस्तों, अमेरिका जहां भारत को एस चार सौ के मामले में घेर रहा है तो ताइवान को अठारह करोड़ डॉलर के टॉर्पीडो बेचकर चाइना का गुस्सा और भड़का रहा है। जी हां दोस्तों, ताइवान को सपोर्ट अमेरिका की पूरी मिल रही है और अमेरिका को अमेरिका पूरी दुनिया में ताइवान को लेकर एक अलग देश का मुद्दा बनाकर ताइवान को एक अलग देश की संज्ञा दे सकता है और इसी के जरिए ताइवान को अठारह करोड़ डॉलर के उन्नत किस्म के टारबिटो की संभावित बिक्री भी की जा सकती है। हालांकि इसको लेकर आज चाइना ने अमेरिका का विरोध जताया है, लेकिन ये डील होकर ही रहेगी क्योंकि अभी ताइवान का दूसरा कार्यकाल उनकी महिला राष्ट्रपति ने संभाल लिया और अमेरिका के साथ उनके रिश्ते बहुत गहरे दिखाई दे रहे हैं। वहीं दोस्तों, आज की इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही था। उम्मीद है आपको आज एक बेहतरीन जानकारी मिली होगी। वीडियो आपको कैसी लगी हमें लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था।